नमस्कार, आप देख रहे हैं Shah Newz, मैं हूं एलबी शाह। तो चलिए आपको बिहार के भोजपुरी समाज के एक रहस्यमय कहानी से आपको रूबरू कराते हैं। वह रस-, रहस्यमय कहानी यह है कि यादव जी के बेटी सपनवा में आती है, पांडे जी के बेटी सपनवा में आती है, कल्लू के माई सकेत पैनल छोड़ दा। यानी कि जो तीन लाइन आप सुने हैं यही रहस्यमय कहानी है और इसी रहस्यमय कहानी पे आज हम बात करने वाले हैं। तो नए दर्शकों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप Shah Newz पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सच दिखाने का जज्बा हम रखते हैं। तो सच यह है कि यादव जी के बेटी सपनवा में आती है पर बवाल होते हैं, पांडे जी के बेटी सपनवा में आती है पर बवाल होते हैं, पर कल्लू जी के माई सकेत पैनल छोड़ द पर बवाल होते हैं। लेकिन भोजपुरी में पूरे बिहार में अश्लील पर बवाल क्यों नहीं होते हैं? अपना जवाब जरूर दीजिएगा, तब तक हमें सुनिए। और हमारा मानना यह है कि इन अश्लील और अश्लील के खेल में पूरे बिहार की छवि को धूल-मिल कर कुछ चंद कलाकारों ने कुछ चंद पैसों के लिए पूरे बिहार की छवि को नष्ट कर रही है। और नष्ट इसलिए कर रही है, जैसा हम पिछले तीन लाइन को दोहराए, फिर से दोहराएंगे तो यह वीडियो भी अश्लील हो जाएगी, इसलिए उन लाइनों को हम दोहराना नहीं चाहेंगे। और बात रही जातिवाद की, तो सुनिए अब। किसी जाति धर्म पे गाना गाने वाले, किसी और जाति को बदनाम करने वाले, क्या उस जाति के ठेकेदारों से हम कहना चाहेंगे, क्या अपने जाति के पक्ष के आड़ में क्या अपना चेहरा चमका कर पूरे बिहार को छवि को आप खराब कर रहे हैं या नहीं? आप जवाब दीजिए। और सुनिए, अगर आप इतना ही अपने मान और सम्मान के लिए चिल्लाना जानते ना, तो सबसे पहले यह चिल्लाना जानते कि आपके बिहार के, आपके भोजपुरी समाज के छवि खराब हो रही है। कभी किसी भी कलाकार को, pawan singh हो तब, khesari lal हो तब, nirahua हो तब, बहुत सारे कलाकार हैं, कभी किसी को इस बात पर चिल्लाते नहीं देखे होइएगा कि बिहार में अश्लील गाना का अश्लीलता क्यों बढ़ रहा है। किसी भी कलाकार को चिल्लाते हमने नहीं देखा है, लेकिन अश्लील गाते सभी कलाकार को देखा है। तो यही है रहस्यमय कहानी जो अश्लील करके जाति धर्म का हैशटैग लेके कुछ चंद पैसों के लिए पूरे बिहार के छवि को यह कलाकारों ने बदनाम कर रखा है। जैसे कि हाल में ही आप लोगों ने देखा होगा कि कल्लू और anupama yadav एक स्टेज शेयर कर रही थी, गाना गा रही थी दोनों। उसी बीच कल्लू के जबान से एक यादव समाज पे गाना निकलता है और उसी लाइव वीडियो को किसी ने वीडियो रिकॉर्ड किया और वीडियो वायरल हुआ। उसी को लेकर इतना ना विवाद फिर से फैल गया कि पवन और खेसारी का विवाद खत्म नहीं हुआ था, फिर से एक पनप गया। देखिए, हम अपने एक पिछले वीडियो में बोला था कि यह सिर्फ कंट्रोवर्सी के लिए, टीआरपी के लिए यह सब अश्लीलता और विवाद करते हैं, दूसरा कुछ नहीं है। और इससे होगा क्या, Khesari lal, pawan singh, Tuntun yadav और santosh renu yadav, kallu हो, anupama yadav हो, akshara singh हो, सिर्फ विवाद और विवाद टीआरपी के लिए करते हैं, अपना नाम चमकाने के लिए करते हैं, दूसरा कुछ नहीं है। तो आप सभी कलाकारों से रिक्वेस्ट है कि बिहार को बदनाम करने से बचिए और बिहार को बदनाम ऐसे ही करते रहे तो आने वाले दिनों में आप भी बदनाम हो जाएंगे और आपके भी गाना और वीडियो देखने में लोग शर्म खाएंगे कि किसका हम गाना सुन रहे हैं। हालांकि ऐसा अभियान शुरू हो गया है और आप भी तिरस्कार किए जाओगे, इसीलिए अश्लील न गाइए न किसी को गाने दीजिए। धन्यवाद। आप देख रहे थे Shah Newz.